तो भाई ऐसा क्यों होता है कि जब चडिया प्लेन से टकराती है तो इतना बड़ा प्लेन क्रेश हो जाता है तो 2009 में USAOS की ये फ्लाइट जिसके जैट इंजन में धेर साज चडिया चले गए थी और इसका इंजन फेलियर हो गया था पर आप ऐसा कुछ देखने को नहीं मिलता क्योंकि अब नए प्लेन्स की थोड़ी जादा टेस्टिक होती है और एरपोर्ट पे रडार होते हैं जो कि डिटेक्ट करते हैं कि उस एरिया में बर्ड है की नहीं तो वैसे इन बर्ड को ऐसा लगता हो कि यह कोई बड़ी बर्ड है जो हमें खा रही है आपको यह लगते हैं